आज इस वीडियो में मैं आपको एक छोटे से चीज के बारे में बताऊंगा trading के, जो कि आपके trading करियर में सबसे बड़ा इंपैक्ट डालता है। अगर इस चीज को आपने समझा, जाना और इसके अंदर के रीजन को पहचान कर उस चीज को सही कर लिया तो आपको ट्रेडर बनने से कोई नहीं रोक सकता। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और कंप्लीटली समझते हैं इस प्रॉब्लम को और इसका क्योर, इसका इलाज, इसका समाधान, सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहला कारण, आप अपने आप से कितने ही सवाल क्यों ना पूछ लो कि trading में ओवर the period आप प्रॉफिट में क्यों नहीं हो या कंसिस्टेंट पैसा क्यों नहीं बन पा रहा है, ढूंढो रीजन, पेन पेपर लेके। आपको अल्टीमेटली एक ही रीजन मिलेगा कि आपका लॉस आपके प्रॉफिट से बड़ा है। अगर आपका लॉस आपके प्रॉफिट से बड़ा है, नो मैटर क्या करते हो, आपको trading में नुकसान होने वाला है लॉन्ग टर्म में। उसी के उलट आपका प्रॉफिट अगर आपके लॉस से बड़ा है तो आप ओवर the period profit में रहोगे। लेकिन ये तो हुआ प्रॉब्लम, लेकिन इसके पीछे का रीजन क्या है, उसका इलाज क्या हो सकता है और वो कौन सा छोटा सा चीज है जिसके बारे में मैं बात कर रहा हूं कि वो अगर आपने सही कर लिया तो ये पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोसेस आपका सही हो जाएगा। तो पहले आप गेस करो कि वो कौन सा छोटा सा चीज है, कौन सा छोटा सा हैबिट है जो कि आपके सारे फसाद की जड़ है, ये सारा प्रॉब्लम का जड़ है। 4 सेकंड का टाइम है, पहले आप सोच के कमेंट करो, उसके बाद मैं तो बता ही रहा हूं। आप सभी लोग स्टॉप लॉस यूज करते हो, ये बात ठीक है। बहुत सारे लोग सिस्टम में स्टॉप लॉस डालते हैं, यहां तक भी ठीक है, लेकिन बहुत सारे लोग सिस्टम में स्टॉप लॉस नहीं डालते हैं या डालते हैं तो उसको मॉडिफाई कर देते हैं, कैंसिल कर देते हैं और एक मेंटल स्टॉप का यूज करते हैं। बस एक छोटा सा जो रीजन है मेंटल स्टॉप, ये आपको कितने तरीकों से बर्बाद करेगा, थोड़ा सा समझो और इस चीज का क्योर क्या है वो भी जानेंगे इस वीडियो में। देखो, आप स्टॉप लॉस डिसाइड कर लिए कि ठीक है 5000 का रिस्क है, माइंड में आपने रख लिया कि 5000 का लॉस होगा मैं निकल जाऊंगा। लेकिन 5000 का लॉस में शुरुआत में आपने एक दो ट्रेड में निकल भी गया सिस्टम में स्टॉप लॉस देके, फिर देखा ट्रेड आपके डायरेक्शन में चला गया। जब 2-3 बार आपके साथ ऐसा होता है फिर आप वेट करना शुरू कर देते हो, रुको रुको रुको, स्टॉप लॉस कैंसिल कर देते हैं, एक बार रिकवर कर जाएगा फिर मैं स्टॉप लॉस लगा दूंगा। इस चक्कर में क्या होता है कि आपका कई बार लॉस रिकवर होके प्रॉफिट में आ जाता है, कई बार लॉस रिड्यूस हो जाता है, स्टॉप लॉस से आप कई बार बच जाते हो। लेकिन इस सारे प्रोसेस में आपका साइकोलॉजी बहुत ज्यादा खराब हो जाता है स्टॉप लॉस के प्रति। आप स्टॉप लॉस को ले तो रहे हो लेकिन सीरियसली नहीं ले रहे हो। स्टॉप लॉस का जो काम है उस काम से पूरा का पूरा आपने उस चीज को डिविएट कर दिया, हटा दिया, वो काम ही नहीं है, वो पर्पस ही नहीं रहा उस स्टॉप लॉस का। और आप एक मेंटल स्टॉप लॉस यूज करते हो। अब देखो मेंटल स्टॉप लॉस आपको कैसे डिस्ट्रॉय करेगा, इस चीज को समझते हैं। इस चीज को समझने के लिए थोड़ा सा फोकस लाओ और इस बात को समझो। अगर आप 5000 का रिस्क डिसाइड किए थे कि स्टॉप लॉस मेरा 5000 का है और आपने सिस्टम में स्टॉप लॉस नहीं डाला, मान लो 5000 का लॉस हो जाएगा। अब आपका होप मोड एक्टिवेट हो जाएगा, आप होप में आ जाओगे कि रिकवर कर जाएगा। नहीं भाई, बहुत बार रिकवर हुआ है, रिकवर कर जाएगा, 10 में से 8 बार रिकवर कर जाएगा, ठीक है। लेकिन 2 बार जब नहीं करेगा तो वो किस टाइप का नुकसान करेगा वो आप इमेजिन कर सकते हो। अब दूसरा पर्सपेक्टिव समझते हैं। जब आपका 5000 का रिस्क टच हो रहा है, आपका स्टॉप लॉस एरिया के पास आपका स्टॉक या फिर ऑप्शन जो भी है पहुंच गया है, वहां पे जब आपका होप मोड एक्टिवेट हो जाता है, मान लो वो लॉस रिड्यूस होना शुरू हो गया, 5000 का लॉस था, आप होप में थे कि लॉस घट जाएगा, लॉस घट के 3000 हो गया, 4000 हो गया, क्या लगता है आप निकल जाओगे? नहीं निकलोगे। आपको लगेगा यार 3000 का लॉस हो जाएगा तब मैं निकलूंगा, लॉस घट के 3000 हो जाएगा, फिर क्या लगता है आप निकल जाओगे? नहीं। आपको लगेगा 2000 घट के हो जाएगा तो निकलूंगा। इस तरह करके जब 2000 1000 होगा आपको लगेगा ब्रेक इवन कर जाए तब निकलूंगा। कई बार इस तरह चक्कर में आपको प्रॉफिट हो जाएगा, बट कई बार जब आपका लॉस 5000 से 4000 होगा, 3000 होगा, जब फर्स्ट अटेम्प्ट में आप सोचे थे कि मेरा 5000 का लॉस अगर 3000 होगा तो मैं निकल जाऊंगा, जब 3000 होगा ना तो आपका लालच बढ़ जाएगा। उस समय जब 3000 होगा आपका लालच बढ़ जाएगा वहां पे कि 2000 1000 होगा तब, लेकिन वो इस बार फिर 5000 नहीं जाएगा, वो इस बार 8000 जाएगा। अब आपका मन करेगा यार 5000 लॉस अगर रहता तो निकल जाता हूँ, 5000 का स्टॉप लॉस एक्सेप्टेबल एरिया है, लेकिन वो फिर 5000 जाएगा, फिर आपका माइंड वही करेगा 3000 होता तो निकल जाता, फिर वो 10,000 जाएगा। और कई बार इस टाइप के मोमेंटम में इतना नेगेटिव मार्केट रहेगा कि इतना आपके उल्टा डायरेक्शन में जाएगा कि आपको सोचने तक का मौका नहीं देगा मार्केट। मार्केट 5000 का लॉस टच करेगा, आप होप मोड में रहोगे, अचानक से 8000 का लॉस हो जाएगा। आप सोच के उस चीज पे सही एक्शन ले पाओ उससे पहले ही मार्केट आपको 10,000 का लॉस दिखा देगा। आप उस चीज को, सिचुएशन को एक्सेप्ट करोगे या नहीं करोगे उससे पहले 12,000 का स्टॉप लॉस दिखा देगा। इस चक्कर में क्या होगा कि आप सही ढंग से एनालिटिकल अप्रोच रख नहीं पाओगे और वो एक डिजास्टर स्टॉप बन जाएगा, डिजास्टर डे बन जाएगा। हो सकता है आपका उस दिन अकाउंट भी ब्लो हो जाए। तो जब इतना इस चीज का बुरा कॉन्सिक्वेंसेस है तो फिर मेंटल स्टॉप रखना ही क्यों है? एक चीज का रूल बनाओ अपने आप से कि मेंटल स्टॉप नहीं करेंगे यूज। अगर स्टॉप लॉस यूज करना है तो प्रॉपर करना है, अदरवाइज छोड़ दो, नहीं करना है stop loss use. Stop loss का काम जो है उस काम को उसको करने दो। सिस्टम में स्टॉप लॉस लगाओ। अब बोलोगे यार सिस्टम में स्टॉप लॉस लगाने के बाद स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। जी हाँ, आपका स्टॉप लॉस बहुत हिट होगा, आपका स्टॉप लॉस बहुत हंट होगा। मगर अगर आप जर्नल बनाते हो, जो मैंने बोला ना आपको कि क्योर भी दूंगा इलाज भी दूंगा, तो जब आप सिस्टम में स्टॉप लॉस डालना शुरू करते हो, देखो होता यह है ना कि जब आप सिस्टम में स्टॉप लॉस नहीं डाल के मेंटल स्टॉप लॉस लेते हो तो आप एंट्री भी साथ ही घटिया लेना शुरू कर देते हो, क्योंकि आपको पता है थोड़ा 19-20 होगा तो निकलने वाले तो है नहीं। लेकिन जब सिस्टम में स्टॉप लॉस डालोगे दूसरे दिन अपने आप आपका माइंड सजेशन देगा कि भाई इतना जल्दी एंट्री नहीं करना है, अभी थोड़ा और नीचे आएगा स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। आप थोड़ा और मॉडिफाई किए उस चीज को, थोड़ा और प्यूरिफाई किए, इस तरह करके आपका जो trading स्ट्रेटजी है, आपका जो एंट्री है वो अपने आप रिफाइन होने लगेगा। बट अभी आप जो स्टॉप लॉस नहीं लगाते हो या लगता है कि यार नीचे जाएगा तो जाएगा मेरा स्टॉप लॉस, फिर तो ऊपर आ जाएगा ना, इस चक्कर में आप रिफाइन एंट्री नहीं ले पा रहे हो। लेकिन जब आप स्टॉप लॉस सिस्टम में डालोगे आपको प्रॉब्लम तो होगा ही, मैंने बताया आपका स्टॉप लॉस हिट होगा, हंट होगा, लेकिन आप जानबूझ के कोई अपना स्टॉप लॉस हंट कराएगा नहीं कराएगा। दूसरी बार वो गलती आप सोचोगे कि क्यों स्टॉप लॉस हंट हुआ, धीरे धीरे उस चीज को रिफाइन करना शुरू कर दोगे और आपका एंट्री ऑटोमेटिकली रिफाइन हो जाएगा और 5 से 10 दिन में आपका पूरा का पूरा एंट्री रिफाइन हो जाएगा। उसके बाद जो आपका स्टॉप लॉस होगा वो एक बहुत ज्यादा ही लॉजिकल स्टॉप लॉस होगा। वो स्टॉप लॉस अगर हिट हुआ तो 10 में से 9 बार इसका मतलब यही होगा कि आपका ट्रेड नहीं चला, और एक दो बार हंट हो जाता है तो क्या दिक्कत है, डिजास्टर स्टॉप लॉस से बच जाओगे। साथ ही आपके trading में डिसिप्लिन ऑटोमेटिकली आएगा, अकाउंटेबिलिटी आएगा, आपको पता होगा कि आप कितना लॉस करने वाले हो। कभी भी सरप्राइज लॉस नहीं होगा आपको। मैंने एक वीडियो भी बनाया surprise loss versus calculated loss.
सारी बातें मैं आपको एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ये सारी चीजें बहुत ही ठोकर खा के सीखी है, लेकिन अगर आप इस चीज को अभी इंप्लीमेंट करते हो तो आपको बहुत ज्यादा ही इस चीज का बेनिफिट देखने को मिलेगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।